Aamir Khan की dangal film में बबीता के बचपन का रोल करने वाली actress suhani bhatnagar इस दुनिया में नहीं रही। सुहानी ने आमिर की बेटी का रोल किया था। सुहानी पिछले दो महीनों से बीमार थी। माता-पिता सुहानी को हॉस्पिटल से हॉस्पिटल लेकर घूम रहे थे, ये पता करने के लिए कि आखिर बीमारी क्या है तो इलाज शुरू किया जाए। लेकिन जब पता चला कि बीमारी क्या है और इलाज शुरू किया गया, तब तक सुहानी को उस बीमारी ने पूरी तरह जकड़ लिया था। अब इसी बीच सुहानी के पेरेंट्स ने बताया कि आखिर जब वो परेशान हो रहे थे सुहानी की हेल्थ को लेकर, तो aamir khan से उन्होंने मदद क्यों नहीं मांगी, आमिर ने क्या उनकी मदद नहीं की। लोग ये जानना चाहते हैं कि dangal के बाद क्या आमिर से सुहानी कांटेक्ट में थे, क्या सुहानी और aamir khan की बात होती थी। तो इस पर पेरेंट्स ने बताया कि aamir khan से सुहानी थ्रू आउट टच में थी और वो पढ़ाई करने के बाद फिल्मों में ही आना चाहती थी। सुहानी के पेरेंट्स ने बताया कि उन्होंने aamir khan को सुहानी की हेल्थ के बारे में बताया ही नहीं, वो खुद ही सुहानी को लेकर इतने परेशान थे, हॉस्पिटल से हॉस्पिटल दौड़ रहे थे, उन्हें खुद कुछ समझ नहीं आ रहा था, इसीलिए उन्होंने aamir khan से मदद नहीं मांगी।
अभी हमने उनको बताया नहीं था। डेफिनेटली अगर एक मैसेज भी जाएगा उनको तो उनका इमीडिएटली रिस्पॉन्ड आता है।
उन्होंने ये भी बताया कि aamir khan की बेटी आयरा की शादी में aamir khan ने सुहानी को इनवाइट भी किया था, लेकिन सुहानी की तबीयत ख़राब थी, इसीलिए सुहानी इस शादी में नहीं जा पाई। सुहानी के पेरेंट्स का कहना है कि आमिर शादी में बिजी थे, इस वजह से भी उन्होंने aamir khan को सुहानी की हेल्थ के बारे में नहीं बताया। सुहानी के पेरेंट्स ने बताया कि आयरा की शादी में बुलाने के लिए आमिर ने हमें कॉल भी किया था। हमें ये विश्वास है कि अगर हम सुहानी की परेशानी आमिर से डिस्कस करते तो वो डेफिनेटली सबसे पहले मदद के लिए आगे आते, लेकिन हमने ही उन्हें अपनी परेशानी शेयर नहीं की थी। कुछ इस तरीके से आमिर तक सुहानी की इस हेल्थ की अपडेट भी नहीं पहुंची थी। अगर ये अपडेट पहुंचती तो शायद aamir khan कोशिश करते कि सुहानी को बेस्ट टू बेस्ट ट्रीटमेंट मिले और सुहानी की जान बचाई जा सकती थी। सुहानी उन्नीस साल की थी, वो कॉलेज में पढ़ाई कर रही थी। उनकी मदर ने एक इंटरव्यू में बताया कि कॉलेज की भी वो टॉपर थी, हर चीज़ में वो एक्सेल करती थी और आगे चलकर film इंडस्ट्री वापस ज्वाइन करने का प्लान था।